नमस्कार दोस्तों वेलकम टू करंट धमा का चलिए आज के वीडियो में बात करते हैं 23 दिसंबर 2021 सभी महतोपून करंट अफेर्स की तो बिना समय गवाएं बढ़ते हैं आज के पहले कुशन की तरफ हाल ही में पी एम जन्धन योजना खाते ने किस आखड़े को पार किया है तो जान लेते हैं इस कुशन का आंसर आंसर है 44 करोड चलिए बढ़ते हैं इस कुशन से जुड़े हुए अनमहतोपून बिन्दू की तरफ केंद्र की वित्तिय समाविशन योजना प्रधानमंत्री जन्धन योजना के तहत लावाड़तियों की कुल संख्या 44 करोड का आंकड़ा पार कर गई है PMZDY के तहत खुले गए खातों की कुल संख्या 44.05 करोड थी जिसमें 8 दिसंबर को कुल 1,47,812 करोड रुपे की राशी शेश थी उत्तर प्रधेश सबसे अधिक खातों के साथ बिहार के बाद सबसे उपर है 2014 में अपनी शुरुआत के बाद से यह योजना लगातार अपने आधार का विस्तार कर रही है PMZDY की शुरुआत 28 अगस 2014 को की गई थी जिसका उद्देश देश में लोगों को बैंकिंग सुविधाओं तक सार भौमिक पहुँच परदान करना था भारतिये रिजर्बैंक के दिशा निर्देशों के अनुसार बचत और चालू खातों को निश्क्रिये के रूप में वर्गी करत किया जाएगा यदि खाते में दो साल तक कोई लेंदे नहीं हुआ है जन दन खातों में औसत शेश सभी बैंकों के लगभग 2700 रुपे हैं चलिए अब बढ़ते हैं आज के नेक्स कुशन की तरफ हाल ही में उद्योग और आंतरिक व्यापार संबर्धन विभाग ने लॉजिस्टिक्स उद्योग को लाव देने के लिए कौन सा प्लेटफॉर्म लाउंच किया है तो जान लेते हैं इस कुशन का आंसर आंसर है लॉजि एक्स्टिक्स तो जान लेते हैं इस कुशन से जोड़े हुए अन्यम है तो पूर्ण विन्दूओं को उद्योग और आंतरिक व्यापार संबर्धन विभाग यानि डिपार्टमेंट फॉर प्रमोशन आफ इंडस्ट्री एंड इंटरनल ट्रेड डीबी आई आई टी ने यूनिफाइड लॉजिस्टिक्स इंटरफेस प्लेटफॉर्म यानि यूलिप हैक्थान लॉजी एक्स्टिक्स को लॉंच किया है ताकि अधिक विचारों को क्राउड सोर्स किया जा सके जिससे लॉजिस्टिक्स को लाब हूँ नेती आयोग और अटल इनोवेशन मिशन द्वारा यूनिफाइड लॉजिस्टिक्स इंटरफेस प्लेटफॉर्म हैक्थान लॉजी एक्स्टिक्स का आयोजन किया जा रहा है चलिए अब जान लेते हैं लॉजी एक्स्टिक्स के बारे में यह नेशनल इंड इंडिस्ट्रिल कॉरिडोर डेवलप्मेंट कॉर्पोरेशन और एन आई सीडी सी लॉजिस्टिक्स डेटा बैंक सर्विसेज लिमिटेड द्वारा समर्थित है यूलिप को एक पारदर्शी मंच बनाकर भारत में दक्षता बढ़ाने और रसद लागत को कम करने के लिए ड दुनिया के अन्य देशों की तुलना में अधिक है राश्ट्री और द्योगिक गल्यारा विकास निगम को यूलिप विक्सित करने के लिए जनवरी 2021 में नीती आयोग द्वारा अनिवारे किया गया था चलिए बढ़ते हैं आज की नेक्स कोशन की तरफ हाल ही में किसने 2021 प अवनी लेखारा चलिए जान लेते हैं इस कोशन से जुड़े हुए अन्य महतोपोन बिंदूओं को भारतिय निशानेवाज अवनी लेखारा जिनोंने 2020 टोक्यो पेरालंपिक में निशानेवाजी में भारत का पहला स्वन पतक जीत कर इतिहास रचा है उन्होंने 2021 पेरालं समिती द्वारा की गई वह पेरालंपिक खेलों के एकल संसकरण में दो पेरालंपिक पदक जीतने वाली पहली भारती महिला बनी भारत ने पेरालंपिक खेलों में पांच स्वन आठ रजत और छे कास सहित अभूत पूर्व 19 पदक जीते चलिए अब बढ़ते हैं आज के नेक्स कोशन की तरफ हाल ही में किस कंपनी को गोल्डन पीकॉक परियावरान प्रवंदन पुरुसकार 2021 से सम्मानित किया गया है आंसर जान लेते हैं आंसर है सेल चलिए अब बढ़ते हैं इस कोशन से जोड़ी हुए अन्यमेहत तोपून की तरफ इसपात मंत्राले के तहत भारतिय इसपात प्राधिकरन लिमिटेड यानि सेल स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया लिमिटेड को लगातार तीन वर्षों के लिए प्रतिष्ठत गोल्डन पीकॉक परियावरान प्रवंदन पुरुसकार से सम्मानित किया गया है पर परियावरन सुरक्षा उपाय विभिन परियावरनिय उपायों को अपनानी पर केंद्रित हैं जिन में शामिल है पृदूशन नियंत्रण सुविधाओं का उन्ययन शून्य तरल निर्वहन प्राप्त करने के उद्देश से जल सन्रक्षन के प्रयास विभिन ठोस कचरे जै से प्रक्रिया अप्षिष्ट एवं खतरनाक अप्षिष्ट कैंटीन वे टाउंशन अप्षिष्ट इनका और वनीकरण की माध्यम से कारवन प्रधकरण खनन की परियावरण पुनरस्थापना जो की बाहरी छेत्रों में ये सभी काम इसमें शामिल हैं और इस छेत्र में सेल द्वारा की गई प्रमुक पहलों के बारे में थोड़ा सजान लेते हैं कारवन फुट्प्रिंट में कमी कंपनी की कार्पुरेट नीतियों और संचालन का एक अभिन अंग बन गया है अत्यादुनिक परियावरण के अनुकूल प्रोध्योगी की की तैनाती संसाधन दक्ष के लिए प्रतिष्ठित शेक्षनिक संस्थानों के सईयोग से अनुसंद्धान एवं विकास पहल बड़े पैमाने पर वरक्षारोपन अभियान द्वारा कारवन सिंक का निर्मान, LED प्रकाश विवस्था में क्रमिक बदलाव, नवी करणिये उर्जा का हिस्सा बढ़ाना चलिए अब जान लेते हैं अन्य महत्वपूर्ण बिन्दूओं को, सेल की स्थापना 19 जन्वरी 1954 को हुई, सेल का मुख्याल है नई दिल्ली में हैं, एवं सेल के सीओ सोमा मंडल हैं, चलिए बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट कुशन की तरफ, हाल ही में किसने BBC स्पोर्ट्स of the year 2021 का पुरुसकार जीता है, चलिए जान लेते हैं इस कुशन का आंसर, आंसर है एमा रादुकानू, बढ़ते हैं इस कुशन के अन्य महत्वपूर्ण विद्दूओं की तरफ, टैनिस स्टार एमा रादुकानू 2021 के लिए BBC की स्पोर्ट्स परसनेलिटी of the year हैं, उन्हों ने टॉम डेली गोताखोरी के लिए और एडम बीटी जो की तैराकी के लिए हैं, इनको दूसरे और तीसरे स्थान पर हराया, जबकि इंगलेंड के पुरुष फुटवालरों को वर्ष की टीम और गैरेथ साउथ गेट को कोच के रूप में नामित किया गया था, पूरे ब डेली ने टोक्यो में अपने चौथे ओलंपिक में पहली बार स्वान जीता, पहली बार स्वान पदक जीता, चलिए अब जान लेते हैं, स्पोर्ट्स परसनालिटी 2021 में अन्य पुरुषकार विजेताओं के बारे में, जिन में हैलन और रोसलन पुरुषकार की श्रिणी मे विजेता रहे जैन बेटी, कोच आफ दा इयर बने गैरित साउथ गेट, टीम आफ दा इयर बनी है इंगलेंड की पुरुष फुटबॉल टीम, एवं वर्ल्ड स्पोर्ट स्टार्ट बने है रेचल ब्लैकमोर, एवं लाइफ टाइम अचीवमेंट का पुरुषकार मिला है सिमोन बाइल्स को, अनसंग हीरो बनी है सैम बारलो, एवं यंग स्पोर्ट स्पोर्ट परसनेलिटी अफ दा इयर बने है इसकाई ब्राउन, चलिए बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट कोशन की तरफ, हाल ही में किस IIT ने CII द्वारा सबसे इनोवेटिव संस्थानों में पहला इस्थान हासिल किया है, तो चलिए जान लेते हैं इस कोशन के आंसर को, आंसर है IIT रुड की, बढ़ते हैं इस कोशन से जुड़े गया ने मेहतो कौन बिद्वों की तरफ, IIT रुड की को प्रतिष्ठत भारतिय उद्योग परिसंग यानि Confederation of Indian Industries जिसको शॉट में CII बोल Category में IIT रुड की ने पहला इस्थान हासिल किया है, पिछले साल IIT रुड की को इसके नवाचार भागफल के लिए the most innovative institute of the year चुना गया था, चलिए अब जान लेते हैं कौन कौन से पैरामीटर नवाचार पारिस्थित की तंतर को परगाशित करते हैं, सबसे पहले संस्था प्रागत रणनीतियां और अनुसंदान गहराई एवं दूसरा है नवाचार पोर्टफोलियो जो की प्रायवजित अनुसंदान एवं IPRPD अनुवाद संबंदी अनुसंदान इसमें सबी आते हैं, नवाचार को बढ़ावा देने और चैंपियन बनाने के लिए संस्था द् अभी इसमें आता है, जिसमें उद्योग अकादमिक साजिदारी, अंतराष्टी सायोग, प्राद्योगी की हस्तांतरा, सामाजिक प्रभावादी सब शमिलित हैं, चलिए अब जान लेते हैं, कौन-कौन से नवाचारों ने इस पुरुसकार के लिए चुने जाने वाले IAT प्रोडकी में योगदान दिया है, भूकंप इंजीनियरिंग विभाग के प्रोफेसर पंका जगरवाल, डॉक्टर आमित गोयल, डॉक्टर निधिन और श्री नवीन द्वारा भूकंप प्रतिरोधी आवास निर्मान के लिए, विसको इलास्टिक एनरजी, डिसी लिंक एलिमेंट्स, एवं हाई परफॉर्मेंस सुपर कैपेसिटर के लिए, नाइट्रोजन डोपेन रिद्यूस्ट ग्रेफेन ऑकसाइड, प्रोफेसर अनिल कुमार और रसाइन विभाग के डॉक्टर साहिल थरेजा से, केमिकल इंजीनिरिंग विभाग के प्रोफेसर प इक साथ हटाने के लिए, नोवेल हाईब्रिड एड्सोर्बेंट, चलिए अब बढ़ते हैं, आज के नेक्स्ट कुशन की तरफ, हाल ही में किसने नित्रत्तो प्रतिवद्धता दो हजार एक्किस के लिए संयुप्तराष्ट महिला पुरुसकार जीता है, जान लेते हैं इस कुशन का आंसर, आंसर है दिव्या हेग्डे, बढ़ते हैं इस कुशन से जुड़े हुए अन्यमहत्तो पुरुसकार समारों में नेत्रत्तो प्रतिवद्धता के लिए संयुक्तराष्ट महिला पुरुसकार यूएन विमेंस अवार्ड जीता है, उन्हें अपने संगठन ब जलवाईयू कारवाई प्रयासों के माध्यम से लेंगिक समानता को आगे बढ़ाने में उनके नीरंतर प्रयासों के लिए पहचाना गया है, जान लेते हैं आने विजेताओं के बारे में युवा नित्रत्तो का अवार्ड मिला है पलवी शेरिंग को, लिंक समावेशी कारे इस्थल का अवार्ड मिला है नट वेस्ट ग्रूप को, जेवं जेंडर रिस्पॉंसिव मार्केट प्लेस बने हैं धर्मा लाइफ, सामुदाइक जुडावेवं भागीदारी का अवार्ड मिला है दवैरी ग्रूप को, पारदर्शिता और रिपोर्टिंग का अवार्ड ग पर हस्ताक्षर करने वाला पहला भीमा करता कौन बना है जान लेते हैं इस कुष्ण का आंसर, आंसर है आईसी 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 आई प्रू लाइफ इंशरेंस, चलिए जान लेते हैं इस कुष्ण से जुड़े हुए अन्य महत्व पूर्ण विंदूओं के बारे में, आईसी पर हस्ताक्षर करने वाली पहली भारते भीमा कंपनी बन गई, इस तरता को बढ़ावा देने के लिए आई प्रू लाइफ इस जी कारकों को अपने निवेश प्रवंदन धाचे में एकी करत कर रहा है, UNBRI जिसकी फुल फॉर्म है, United Nations Supported Principles for Responsible Investment, तो UNBRI ने संयुक्त राष परियावरन कारेक्रम वित्त पहल और संयुक्त राष्ट ग्लोबल कॉमपेक्ट के साथ साजेदारी में एक निवेशक पहल ये है, जलवाईव परिवर्तन हमारे आसपास के जीवन और आजीविका को प्रभावित कर रहा है और देश के सबसे बड़े घरेलू वित्तिय संस साधरों में से एक के रूप में ग्रह को बचाने के लिए ESG कारकों पर सक्रिय और चिम्मेदारी से कार करना हम पर निर्वर है, चलिए अब जान लेते हैं आने महत्तोपून विंदों के बारे में, ICICI Prudential Life Insurance की स्थापना सन 2000 में हुई, ICICI Prudential Life Insurance का मुख्याल है मुंबई म महराश्टर में है, ICICI Prudential Life Insurance के CEO और MD है, नारायन शरी निवास कनन, चलिए बढ़ते हैं आज की नेक्स कोशन की दरफ, भारत सरकार ने किस बैंक से सूरत मेट्रो डेल पर योजना के लिए 422.26 मिलियन यूरो के रण पर हस्ताक्षर किये हैं, चलिए जान लेते हैं इस विकास बैंक के एफ डवलू बढ़ते हैं इस कोशन से जुड़े हुए अन्यमहत्वपोर्ण विन्दों की दरफ, भारत सरकार और जर्मनी विकास बैंक ने गुजरात में 40.35 किलो मीटर की सूरत मेट्रो डेल पर योजना के लिए 26 मिलियन यूरो के रण पर हस्ताक्षर कि परियोजना की कुलागत 1.5 अरव यूरो है जिसमें से के एफ डवलू 442.26 मिलियन यूरो का वित्त पूशन कर रहा है इस परियोजना को फ्रांसी सी विकास एजेंसी ए एफ डी द्वारा 200 मिलियन यूरो के साथ सह वित्त पूशित किया गया है परधानमंत्री नरेंद्रमोदी ने इस साल जनवरी में एहमदाबाद मेट्रो डेल परियोजना चरण सेकिंड और सूरत मेट्रो डेल परियोजना का शुभारंब किया था इस परियोजना का उद्देश सूरत सहर और शहरी छेत्रों में प्रमुक यात्रा गल्यारों पर यातायात की भीड़ और लंबी देरी को कम करना है चलिए जान लेते हैं सूरत मेट्रो परियोजना के बारे में 40.35 किलो मीटर लंबी सूरत मैट्रो परियोजना का उदेश सूरत के शहरी हिस्से के परिवेहन बुनियादी धाचे को मजबूत करना है इसमें दो कॉरिडोर शामिल हैं जबकी कॉरिडोर 1 21.61 किलो मीटर लंबा है और सर्थाना से ड्रीम सिटी तक है कॉरिडो टू 18.74 किलो मीटर लंबा है और भेशन से सरोली तक है चलिए बढ़ते हैं आज के नेक्स कोशन की तरफ CCI ने किस कंपनी द्वारा एर इंडिया में शेयर धारिता के अधिग्रहन को मंजूरी दी है तो जान लेते हैं इस कोशन का आंसर आंसर है Tata Suns बढ़ते हैं इस कोशन से जुड़े हुए अनमेहत तो पूर्ण विंदों की तरफ भारतिय प्रदेश परधा आयोग ने Tata Suns की पूर्ण स्वामित्तोवाली सहय कंपनी टैलेस प्राइविट लिमिटिड द्वारा एर इंडिया में शेयर धारिता के अधिग्रहन को मंजूरी दे दी है नियामक ने Air India Express और Air India Sats Airport Services में टैलेस द्वारा Air India में शेयरों के अधिग्रहन के साथ हिस्सेदारी अधिग्रहन को भी मंजूरी दी वर्तमान में Air India का पूर्ण स्वामित भारत सरकार के पास है चलिए अब जान लेते हैं इस कुशन से जुड़े हुए कुछ अन्य प्रमुख बिंदों के बारे में Air India S.A.T.S. Airport Services दिली, हैदराबाद, बैंगलूरू, मंगलूरू और तिर्वननत पूरम के हवाई अड़ों पर ग्राउंड हैंडलिंग से वाएं प्रदान करने में लगी हुई हैं यह बैंगलूरू हवाई अड़ों पर कारगो हैंडलिंग सेवाएं भी प्रदान करता है Air India AI XL के साथ मुख्य रूप से घरेलू अनुसूचित हवाई यात्रा परिवहन सेवा Air Cargo परिवहन सेवाएं और अनुसूचित हवाई यात्री परिवहन सेवा प्रदान करने के व्यवसाय में लगी हुई है चलिए अब जान लेते हैं थोड़ा सा टाटा की बोली के बारे में टाटा संस की सहाय कंपनी टैलेस विनिवेश प्रक्रिया के तहत एना यार इंडिया के लिए सबसे अधिक बूली लगाने वाली कंपनी बन कर उभरी टैलेस ने केंदर की सौप्ट शत एक्विटी हिस्सेदारी के लिए अठारे हजार करोड रुपए का उद्यम मूल उद्रत किया था अठारे हजार करोड में से टैलेस पंद्रह हजार तीन सो करोड रुपए अपने पास रखेगा जबकि शेश का भुगतान केंदर सरकार को नगत गटक के रूप में किया जाएगा यह हुए आज के सभी करंट अफेर्स वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक करें शेयर करें सबस्क्राइब करें अपने और बाकी अन्य गृप्स के साथ शेयर करें इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा कोई सोजाब हो तो प्लीज कमेंट के माद्यम से कमेंट बॉक्स में लिक कर हमें ज़रूर बताएं मिलते हैं नेक्स वीडियो में अन्यकर इंटरफेर्स के साथ तब तब के लिए नमस्कार धन्यवाद